ये वाला पार्ट दोस्तों वीडियो जो मेन वीडियो रिकॉर्ड हुआ था उसके पंद्रह दिन बाद हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसका रीजन क्या है आगे बताता हूं, पर जा-, आगे जाने से पहले तीन गिव अवेज हैं पूरे वीडियो में, तो एक छोटा सा इंट्रो बस खत्म हो जाने दो, फिर मैं बताता हूं कि वो तीनों गिव अवे क्या हैं। स्टे ट्यून्ड, ठीक है। ये जो हमने आज इस, अ, पूरे ब्लॉग में आगे जाके जो वीडियो में हमने चीजें बताई हैं उसमें हमने कैलकुलेटर बताया कि कैलकुलेटर किस तरीके से आप ChatGPT की मदद से बना सकते हैं, ठीक है। एंड हमने इसमें वी-, वीडियो हमारा पूरा बन चुका था, पर हमने पंद्रह दिन वेट किया देखने के लिए कि क्या हमने जब बनाया, क्योंकि हमने वीडियो में क्या बताया था कि किस तरीके से low competition calculator, international calculator आप ढूंढ सकते हैं, बना सकते हैं। हमने सैंपल बनाया उसका ChatGPT की मदद से, ठीक है, एंड वो रैंक भी करने लग गया। देखो इंप्रेशंस आने लग गए, हमने कुछ नहीं किया है कहीं पे इसको डेमोन्स्ट्रेट, ये लाइफ में पहली बार ही आप लोगों के सामने आ रहा है। देखो इसमें इंप्रेशंस आने लग गए हैं। कंट्रीज में जब आप देखोगे तो सबसे ज्यादा इंप्रेशन कहाँ से आए हैं, यूके से आए हैं, ये दिख रहा है यूके, सेकंड नंबर पे यूएस से आए हैं, ठीक है, ब्राजील, इंडिया लास्ट में आया है। अब ये कैलकुलेटर क्या है बेसिकली, ये एक टैक्स सेविंग स्कीम है, आईसा इसको नाम दिया गया है यूके में, और ये अप्रैल में बहुत ज्यादा सर्च होते हैं। अभी तो इसकी सर्च है ही नहीं, सबसे ज्यादा सर्चेज होंगे अप्रैल में। और ये जो पूरा का पूरा कैलकुलेटर है जो हमने आगे जाके बताया है कि किस तरीके से, से बनना है, ये हम जो तीन गिव अवे बोल रहे थे उसका पहला है। ये पूरा का पूरा कैलकुलेटर मिलने वाला है किसी एक लकी विनर को। सेकेंडली हमने एक और सैंपल ब्लॉग बनाया था, Sandeep Maheshwari plus X Y Z जो कंट्रोवर्सी हुई थी उससे रिलेटेड एक एग्जैक्ट मैच डोमेन लिया था, पर मैं उसमें काम नहीं करना चाहता था कि वो सेकंड डोमेन का गिव अवे होगा। थर्डली जो पास्ट में मैंने बोला था कि दस लोगों को सेलेक्ट करूंगा मैं, मेरे इकोसिस्टम है, व्हाट्सएप का पूरा सिस्टम है, ठीक है, जहां पर मैं दस लोगों के ब्लॉग शेयर करूंगा अपने व्हाट्सएप वाले सारे ग्रुप में, और देयर आर चांसेस कि वो लोग डिस्कवर में चले जाएं। तो बहुत ज्यादा लोगों को इस पूरे वीडियो में, अगर आप पूरा वीडियो देखोगे तो आपके पास पूरा मौका है सारी चीजें गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है का, ठीक है। इस गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करेंगे बेसिकली, इसमें सबसे पहले आपको लाइक तो करना ही है, कमेंट करना है आपको क्या चाहिए, ठीक है, आपको ये कैलकुलेटर चाहिए, एग्जैक्ट मैच डोमेन चाहिए, या फिर आपको अपना ब्लॉग हमारे इकोसिस्टम में शेयर करना है, ठीक है। अगर आपको तीनों चीज चाहिए तो आप तीनों अलग-अलग प्लीज कमेंट करिएगा। प्लस है ना, आपको क्या करना है, इसके अलावा हमने डिस्क्रिप्शन में एक, अ, गूगल फॉर्म दे रखा है, उसको फिल करना है, ठीक है, उसको फिल करना जरूरी है। एंड पूरे वीडियो में कुछ है ना कोड्स चल रहे होंगे, क्योंकि भाई मैं आपको इतनी सारी चीजें दे रहा हूं तो उसको रिटर्न में मुझे क्या चाहिए कि आप ये वीडियो देखें, पूरा देखें, और बीच-बीच में इस वीडियो में कुछ कोड्स डिस्प्ले होंगे जो कोड्स आपको हमारे फॉर्म में डालने होंगे। ऑल द बेस्ट दोस्तों, बहुत मजा आने वाला है पूरे वीडियो में, और गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर करना।
मैक्सिमम लोगों को ChatGPT का अभी सही तरीके से इस्तेमाल करते नहीं आता है। एआई एक टूल होता है और एआई को एआई आपके लिए बहुत कुछ कर सकता है, पर आपको जब उसको समझाना पड़ता है, उसी को समझाने को कहते हैं प्रॉम्प्ट्स, ठीक है ना। अभी बहुत ज्यादा डिमांड में है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी।
आप देख रहे हो B M I calculator dot com कितने में बिक रहा है। इसने साइट बनाई नहीं है, ये प्रीमियम डोमेन है। ये बोल रहा है कि अगर आपको लेना है तो फिफ्टी टू थाउजेंड पाउंड है, मतलब बावन लाख का ये डोमेन है। कि कौन सा प्लान बेटर है तो इसका भी कैलकुलेटर बनवा सकते हो आप, ठीक है ना, कि होस्टिंग प्लान कैलकुलेटर। ये मुझे आइडिया अभी अभी आया है। यूएस से 46%, कनाडा से 5.7, यूके से 14%, ऑस्ट्रेलिया से है, इंडिया से मात्र 2% का ट्रैफिक है इसमें। अब और इस वेबसाइट को बनाने में आपको बस एक स्किल चाहिए, how to use ChatGPT.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बहुत ही धमाकेदार वीडियो में। और आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा है पर बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, ठीक है। ये हमारा चैनल है, आप देखेंगे इसमें जो सबसे पॉपुलर वीडियो है ये यही है सूरज का, जिसमें से ChatGPT और यूट्यूब की हेल्प से पैसे कमा रहा है, ठीक है ना। पहले भी कमा रहा था और अभी भी कमा रहा है। एंड आज का जो वीडियो है उसी का ही एक एक्सटेंशन है, आप मान के चलेंगे, क्योंकि देखो ChatGPT आ तो गया है और मैं यकीन मानिए ज्यादातर लोगों को अभी नहीं पता है कि उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, क्योंकि टूल है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक कार आ गई, अगर आप उसको सही से इस्तेमाल नहीं कर पाओगे तो क्या मतलब है, वो टीन का डब्बा है खड़ा है। इनफैक्ट अगर आप कोई महँगी कार लेते हैं, जैसे एक सस्ती कार है 4 लाख रुपए की कार है और 4 करोड़ की कार है, उसमें डिफरेंस क्या होता है? दोनों ही पॉइंट ए और पॉइंट बी पे आपको पहुँचा देती है। डिफरेंस होता है फीचर्स का। अगर आपको 4 करोड़ की कार आप ले लेते हैं और उसके फीचर्स के बारे में आपको नहीं पता, अगर आप अच्छे से एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे हैं, तो 4 करोड़ की कार आपके लिए 4 लाख जैसी ही है। उसी तरीके से ChatGPT है। मैक्सिमम लोगों को ChatGPT का अभी सही तरीके से इस्तेमाल करते नहीं आता है। एआई एक टूल होता है और एआई को एआई आपके लिए बहुत कुछ कर सकता है, पर आपको जब उसको समझाना पड़ता है, उसी को समझाने को कहते हैं प्रॉम्प्ट्स, ठीक है ना। अभी बहुत ज्यादा डिमांड में है प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी। तो आज का जो वीडियो है उसमें प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के बारे में भी आपको छोटा मोटा नमूना मिलेगा। आज के वीडियो में आपको क्या पता चलने वाला है, आज जो पर्टिकुलरली हम फोकस करने वाले हैं कि बहुत सारे ऐसे टूल्स होते हैं, आपने देखा होगा ना, tool website बना के लोग बहुत पैसे कमाते हैं। तो चैट, अच्छा वेब टूल बनाने में क्या होता है ना, बहुत ज्यादा coding की जरूरत पड़ती है, परंतु अब आपको चिंता करने की बात नहीं है coding की। क्यों? क्योंकि अब हमारे पास ChatGPT है, ये कोड आपके लिए सारा लिख देगा। इस वीडियो में हम आपको क्या बताने वाले हैं कि पहली चीज आप टूल ढूंढे कैसे, क्योंकि टूल के साथ पता है क्या होता है कि कई बार अगर वो टूल एग्जिस्ट नहीं करता मार्केट में, तो वो दो तरीके के टूल होते हैं। एक टूल ऐसा होता है जो ऑलरेडी है, अगर आप उस तरीके का टूल बनाओगे तो उसको रैंक करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। पर अगर एक टूल ऐसा है जो आपने आ, ऐसा कहीं से एनालाइज किया कीवर्ड रिसर्च वगैरह से कि ऐसा टूल बना नहीं है, तो वो यकीन मानिए बहुत जल्दी रैंक हो जाएगा, क्योंकि उसमें कंपटीशन नहीं है, ठीक है ना। तो पहली चीज तो हम ढूंढेंगे कि हम कौन से टूल पर अपनी Website बनाएं, और उसमें बेसिकली हमारा फोकस इस पर्टिकुलर वीडियो में रहेगा International टूल। यकीन मानिए इंडिया में है ना तो बहुत सारे टूल, क्योंकि है ना बहुत जागरूक हैं यहाँ पर लोग ब्लॉगिंग के पर्सपेक्टिव में, तो बहुत सारे टूल ऑलरेडी बना चुके हैं coding के साथ भी। परंतु हमारी इस रिसर्च में हमें पता चला कि इंटरनेशनली टूल्स की अभी भी बहुत ज्यादा कमी है। तो Step by Step आपको प्रोसेस पता चलेगा कि किस तरीके से आपको टूल ढूंढना है एंड ChatGPT कैसे चार बटन दबा के आपके लिए वो टूल बना देगा। अगेन इसमें दो चीज हो सकती हैं, वो टूल आपको एक बार बनाकर पैसे कमाने की मशीन बन जाएगा, या फिर अगर सक्सेसफुल नहीं होता है तो आपके पास एक पोर्टफोलियो बन जाएगा। ठीक है, तो अभी हमारा ये वाला वीडियो पब्लिश हुआ था हीरेन वाला, इसमें इसने यही बात करी थी कि भाई साहब पोर्टफोलियो बनाना भी जरूरी है। अगर आप पोर्टफोलियो बना लोगे, अगर एक tool website बना लोगे, तो इसमें पूरा प्रोसेस दिया है कि कैसे आप क्लाइंट को रीच करके दिखा सकते हो कि देखो मेरे को Website बनानी आती है, और एक एक Website के बहुत मोटे पैसे International क्लाइंट देते हैं। तो बहुत सारे फायदे हैं इसको बनाने में कि अगर सक्सेसफुल हो जाता है तो वैसे ही आप बहुत सारे पैसे कमा लोगे, नॉन सक्सेसफुल होगा तो भी आप पैसे कमा सकते हैं। Again success and non success सिर्फ टूल बनाने पे डिपेंड नहीं करता है। टूल बनाने के बाद आपको बहुत सारी चीजें उसमें करनी होती है, जो सारी चीजें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ये वीडियो एक तरीके से आपके लर्निंग पर्पस के लिए है और ये पूरा फुल फ्लेजेड वीडियो है। ये वीडियो देखने के बाद ऐसा जरूरी नहीं है कि आप पैसे कमाने लग जाओगे। पैसे कमाना, जैसे पहले बोला कि पहले तो आपको स्किल सीखनी पड़ेगी कि ChatGPT से कैसे हमने टूल बनाया, वो आप सीखोगे, इंप्लीमेंट करोगे। इंप्लीमेंट करने के बाद आप फेल भी हो सकते हो, पर फेल होने से अगर आप डर जाओगे तो आप कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। क्योंकि मैंने क्या बताया कि अगर आप सक्सेसफुल हो गए पहली बार में भी, अगर आप सक्सेसफुल हो जाओगे तो होता है, और अगर आप बार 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 वो काम करोगे आपके काम में निखार हो जाएगा और आप इवेंचुअली कहीं ना कहीं ब्लॉगिंग इंडस्ट्री में, यूट्यूब इंडस्ट्री में, कंटेंट क्रिएशन की जर्नी में सक्सेसफुल हो जाओगे। सेकेंडली जो हमने बताया था कि भाई साहब पोर्टफोलियो आपका बन जाएगा जो आपको बहुत ज्यादा काम आने वाला है। ये वीडियो बहुत बड़ा है, इसमें हो सकता है कि कुछ चीजें रिपीटेटिव हो, पूरा टाइम स्टैम्प दे रखा है, आपको जो चीजें पसंद नहीं आती हैं आप वो स्किप कर सकते हैं। बहुत मेहनत भी लगी है इस वीडियो को बनाने में, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चलो ओवर टू गगन, आप सारा प्रोसेस वो आपको Step by Step बताने वाला है।
जैसा कि आपने सुन ही लिया होगा, तो अब हम देखते हैं कि हम इस कोर्स में टूल्स Website कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि टूल्स Website क्या होती हैं, उसके बाद हम बात करेंगे कि टूल्स Website आप कैसे ढूंढ सकते हैं, कौन सी टूल आपके लिए स्टार्ट करने के लिए इम्पोर्टेंट रहेगी। देन हम देखेंगे कि उस tool website को हम बना कैसे सकते हैं या उसमें इनकम कैसे जनरेट कर सकते हैं उससे। देन हम देखेंगे हम उस tool website से पैसे कैसे कमा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप रहेगा हम उसको बना कैसे सकते हैं यूजिंग WordPress.
और उसके बाद हमें क्या-क्या चीज़ें मैंडेटरी होंगी, क्या हमें उसमें कुछ एसईओ करना होगा, एंड फाइनली हम देखेंगे कि उस tool website को मेंटेनेंस करने के लिए हमें क्या करना होगा। तो चलिए हम चलते हैं स्क्रीन पर। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि व्हाट इज टूल्स website, ठीक है। तो होता क्या है कि जैसे मैं यूके में हूँ और मुझे एक इंडिविजुअल सेविंग्स अकाउंट करके यहाँ पे एक टर्म होता है आईसा ना, उसमें क्या होता है मैं पैसे इन्वेस्ट कर सकता हूँ और उस पैसे को इन्वेस्ट करने के बाद मुझे एक रिटर्न मिलता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक गूगल में जाके सर्च करूंगा आईसा कैलकुलेटर। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने डाला आईसा कैलकुलेटर, ठीक है ना, क्योंकि मुझे कैलकुलेट करना है। अब मुझे यहाँ पे अवीवा डॉट कॉम मिल रही है जो कि एक इंश्योरेंस कंपनी है और नीचे एक आईसा डॉट को डॉट यू के करके है। इसको मैंने क्लिक किया, यहाँ पर मैंने डाला कि मुझे से <clears throat> 100 पाउंड डालने हैं, 5% का ग्रोथ रेट है, 10 साल के लिए डालने हैं, तो मुझे टोटल एक सौ बासठ पाउंड 10 साल में मिलेंगे। तो ये यूके का सेविंग्स अकाउंट होता है बेसिकली, जिसमें कि टैक्स नहीं लगता है। तो यहाँ पर लोग ये सर्च करते रहते हैं। अगर आप इसका सर्च देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो बहुत ही कम है, 30,000, 27,000, पर ये यूके का ही ट्रैफिक है बस, ठीक है। अब हम जाते हैं, मान लीजिए कुछ लोगों को सर्च करना हो कि मेरी एज क्या है। अब आपको लगेगा कि एज के लिए कौन सर्च करता है, तो चलिए हम देखते हैं, ठीक है। एज कैलकुलेटर मैंने डाला, एज कैलकुलेटर में कौन सी वेबसाइट आई, कैलकुलेटर डॉट नेट, ठीक है ना। अब कैलकुलेटर डॉट नेट में इसने क्या डाला है, डेट ऑफ बर्थ क्या है और age at the date of किस तारीख में मैं कितने साल का हो जाऊंगा, ये कैलकुलेट करेगा। तो जैसे मान लीजिए मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ कुछ डाल दी 1990, है ना, और मैं देखता हूं कि मार्च में मैं कितने साल का हो जाऊंगा, ठीक है। कैलकुलेट करूंगा, ये बता देगा आप 32 साल 4 महीने 0 दिन के लिए हो जाओगे, या इतने महीने के लिए हो जाओगे, या इतने वीक के लिए हो जाओगे, या इतने डेज के लिए हो जाओगे, या इतने सेकंड के लिए हो जाओगे। तो ये एक काइंड ऑफ वायरल मैसेज भी हो सकता है कि आप किसी को डालें। तो चलिए ये तो एक फन रिलेटेड डेटा हो गया, पर हम इस वेबसाइट का ट्रैफिक देखते हैं। 47 मिलियन हो गया इसका सितंबर में, इतना तो मुझे भी नहीं पता था इसका ट्रैफिक इतना ज्यादा है। पर इसमें इसके बहुत सारे कैलकुलेटर्स होंगे, फाइनेंस के भी इसने डाले हैं, फिटनेस एंड हेल्थ रिलेटेड भी कुछ कुछ डाले हैं, मैथ्स रिलेटेड भी डाले हैं, अदर्स भी डाले हैं। बट अगर आप इसका ट्रैफिक देखोगे तो ये 44 मिलियन का ट्रैफिक है कैलकुलेटर अकेले पर, ठीक है। अब हमें ये समझ में आ रहा है कि ठीक है tool website है। अब इसमें आपने देखा होगा कि गूगल में मैंने जब डाला एज कैलकुलेटर तो मुझे सबसे पहले ये वाली वेबसाइट आई। अब उसके नीचे कौन सी आई, कैलकुलेटर सोप। अब इसको मैं खोल के देखता हूं। अच्छा चलिए, इसमें भी उसी टाइप का ही डेटा है, कुछ और चीजें इसने डिटेल में दे दी हैं और साइड में एक टेक्स्ट लिख दिया है। इसका ट्रैफिक देखें इसका भी पंद्रह मिलियन हो गया है। इसने क्या किया होगा, इसने भी बहुत सारे कैलकुलेटर्स बना रखे हैं। ये देखिए, इसने कैलकुलेटर ही कैलकुलेटर बना रखे हैं, केमिस्ट्री, फिजिक्स, टेक्नोलॉजी, सब कुछ, ठीक है। अब हम एज कैलकुलेटर में और जाएंगे, इकोनॉमिक टाइम्स है तो ये तो यूके में के रिजल्ट्स हैं ये, तो इकोनॉमिक टाइम्स यहाँ पे आ रही है, मतलब यूके में कोई कैलकुलेटर बनाते नहीं। माई एज कैलकुलेटर, एक ने तो माई एज कैलकुलेटर करके ही साइट बना दी है और वो भी यहाँ आ रही है, ठीक है। अब इसमें इसका ट्रैफिक देखते हैं, ये एक सिंगल निश पे बनाई है इसने, माय गॉड 500k प्लस, और ये मोस्टली यूएस यूके जैसी कंट्रीज में है। ये देख लीजिए नीचे यूएस, कनाडा, यूके, इंडिया में कितना है, दो परसेंट। अब इंडिया वाले एज कैलकुलेट के लिए ऑनलाइन तो नहीं जाते होंगे, वो खुद कैलकुलेट कर लेते होंगे मेरे हिसाब से। बट इस वेबसाइट को अगर हमें बनाना है तो आपको लगेगा कि इसमें तो हमें कोड लिखना पड़ेगा या कुछ करना पड़ेगा, पर ऐसा नहीं है। ये कोड अब आपको मिल जाएंगे, अब आप ChatGPT का यूज करके बना सकते हैं, वो हम आगे देखेंगे। बट अगर आप इस साइट में देखेंगे तो इसने एज कैलकुलेटर बना रखा है, how old will I be करके जो है वही चीज है जो होम पेज में है, ठीक है। बर्थ डेट क्या है, बर्थ टाइम क्या है, कैलकुलेट कर लो आप उस हिसाब से। How old will I be में उसने डाल दिया फ्यूचर एज कैलकुलेटर, और उसने बोल दिया कि मैं ट्वेंटी थर्टी में कितने साल का हो जाऊंगा या इसमें क्या कितने साल का हो जाऊंगा, ठीक है। तो हम कैलकुलेट की बटन प्रेस करके देखते हैं, उसने सिंपल आंसर दिया ग्यारह साल ग्यारह महीने। ये इसने कुछ कुछ और दिया था, हमारे इस कैलकुलेटर भाई ने कुछ और दिया था, सबने अलग अलग टाइप से आंसर दे दिए। और इसने कंटेंट देखिए तो बस इतना सा लिखा है और कुछ लिखा ही नहीं है। और इसकी ब्लॉग पोस्ट है जो इसने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में लास्ट एंट्री थी इसकी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो इसके ब्लॉग पेज से तो मुझे नहीं लगता कोई रैंकिंग होती होगी, उसको भी हम चेक कर लेंगे, ठीक है ना। कितने ब्लॉग पोस्ट लिखे होंगे, सोलह से चालू करिए वेबसाइट और इक्कीस तक है, ठीक है। अब लोग बोलेंगे कि हम इस साइट को तो नहीं पछाड़ सकते अभी, बिल्कुल नहीं पछाड़ सकते आप, पर आप इस वेबसाइट को जरूर पछाड़ सकते हो, ठीक है। इतना एसईओ हमें आता है, इतनी स्किल्स हैं हमारे पास, पूरा ट्रैफिक आप देखोगे यूएस यूके का है, फॉरेन कंट्रीज का है, हाई सीपीसी यूएस से 46%, कनाडा से 5.7, यूके से 14%, ऑस्ट्रेलिया से है, इंडिया से मात्र दो परसेंट का ट्रैफिक है इसमें। अब और इस वेबसाइट को बनाने में आपको बस एक स्किल चाहिए, how to use ChatGPT, और एक WordPress website बनाने का तरीका चाहिए, और कोई स्किल नहीं चाहिए होगी। तो इस टाइप की हम वेबसाइट आज बनाएंगे। अब आप एज कैलकुलेटर ही बनाना चाहते हैं या फिर आप और कोई कैलकुलेटर बनाना चाहते हैं, वो डिपेंड आप पे करता है आप कैसे रिसर्च करते हो। एज कैलकुलेटर एक एग्जाम्पल है, जैसे मैंने आइसा कैलकुलेटर बोला, मैं यूके में हूँ तो मैं आज एक आइसा कैलकुलेटर बनाऊंगा ये वाला, बट आप इसी तरीके से एज कैलकुलेटर भी बना सकते हैं।
एज कैलकुलेटर की जो स्क्रिप्ट्स होंगी वो हम आपको दे देंगे, वो हम आपको फ्यूचर अभी इस वीडियो में अंत में बता देंगे आप किस टाइप से ये सारी स्क्रिप्ट्स हमसे ले सकते हैं। तो चलिए अब आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि कैलकुलेटर या फिर ये वाली वेबसाइट कैसे बना सकते हैं। अब मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ, एक और चीज है। अब ये क्या है, इस पर आपने काफी वीडियोस देख लिए होंगे कहो अगर आप सीजनड हैं, एंड आपको ने बोला होगा कि हाँ ठीक है ये तो रेपिटेशन है, इसमें कुछ नया नहीं है। बट अगर आप देखेंगे तो अब जनरेटर का जमाना आ गया है। जनरेटर इन द सेंस ना कि होंडा वाले generator, but blog title generator. जैसे आप ब्लॉगिंग करते हैं तो आप ब्लॉगिंग करते होंगे तो अगर आपको ब्लॉग का टाइटल जनरेट करना होगा तो आप सर्च करेंगे कि ब्लॉग टाइटल जनरेटर। तो हम गूगल में जाएंगे, आप डालेंगे ब्लॉग टाइटल जनरेटर। इसमें कौन सी वेबसाइट आ रही है, आर वाई रॉब, ठीक है। इसने क्या कर रखा है, एक टूल वाला पेज बना रखा है और उसमें बोला है अपना ब्लॉग का टाइटल डालें और हम उस हिसाब से आइडियाज जनरेट करके आपको दे देंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल टास्क है। इसका भी ट्रैफिक 400-300 अभी गिर रहा है, शायद कोर अपडेट से इसको इम्पैक्ट आ गया क्योंकि ये ब्लॉगर है। बट अगर आप इन वेबसाइट्स को देखेंगे इनमें इम्पैक्ट आता ही नहीं है, ये कभी इम्पैक्ट ही नहीं आता इनमें, ये बढ़ते ही रहते हैं हमेशा। अब इनका डेटा तो कुछ नया नहीं होता ना पुराना होता, कैलकुलेटर है तो कैलकुलेटर तो सेम ही रहेगा। कैलकुलेटर में कोई चीजें नई ना पुरानी नहीं होती है, या फिर किसी चीज को जनरेट करने में। तो जो ब्लॉग टाइटल जनरेटर वाली जो पोस्ट है ना, ये मैं 3 महीने पहले देख चुका था यूके में, ये आज भी इसकी फर्स्ट रैंक कर रही है। तो इसका जो ट्रैफिक गिरा होगा वो बाकी के पेजेस में गिरा होगा, मैं ये डेफिनेट हूँ। और किसी ने ब्लॉग टाइटल जनरेटर करके यूनिक यूआरएल नहीं बनाया। आजकल एग्जैक्ट मैच डोमेन रैंक कर रहे हैं आफ्टर कोर अपडेट, हमने ये देख लिया है, हमने बहुत एनालिसिस किए हैं। तो एग्जैक्ट मैच डोमेन जैसे अगर आप blog hyphen title hyphen generator dot com लेंगे और उसमें ये सिंपल सा टूल बना देंगे तो वो रैंक करने के चांस ज्यादा है। इस टूल को कैसे बनाते हैं, इस टूल को बनाने के लिए भी आप ChatGPT की एपीआई यूज करेंगे, इसने उसकी एपीआई यूज करी है। हम आज एपीआई यूज नहीं करेंगे क्योंकि वो पेड वर्जन होता है, थोड़े से आपके चार्जेस लगेंगे, पर हम उसको फ्यूचर वीडियो में जरूर लाएंगे अगर आप हमें कमेंट करेंगे और इस वीडियो को लाइक करते रहेंगे। तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना क्योंकि हमें मोटिवेशन मिलता है और हम इस टाइप से और वीडियोस बनाएंगे। तो आपको अब आइडिया लग गया होगा कि tool website क्या होती हैं, उसमें पोटेंशियल कितना है। चलिए उसकी अर्निंग देखते हैं, ठीक है। अब हम जाते हैं एज कैलकुलेटर पे। तो अब हम देखते हैं कि एज कैलकुलेटर जो है इसका ट्रैफिक है 500 600 के है, 500 के मान लेते हैं हम एवरेज। हम जाते हैं अपने दीपावली एसईओ टिप्स के टूल्स में, उसमें हम डालेंगे एडसेंस कैलकुलेटर। ये मैं एडसेंस की ही बात कर रहा हूँ अभी, हम और भी मेथड्स देखते हैं किस टाइप से। तो डेली पेज इंप्रेशन है, डेली पेज इंप्रेशन कितने हुए 500 के के हिसाब से मान लेते हैं। ये तो सिम, सिमिलर वेब बोल रहा है, तो मैं इसका ट्वेंटी थाउजेंड मान लेता हूँ डेली, ठीक है। पेज सीटीआर, अभी पेज सीटीआर हम मान लेते हैं इसका तीन परसेंट, और सिंस इसका ट्रैफिक यूएस यूके है तो दस डॉलर का आरपीएम होना चाहिए, दस डॉलर का सीपीसी होगा, नहीं तो पाँच डॉलर पहले करके देखते हैं। तो पाँच डॉलर के हिसाब से ये मंथली नब्बे हजार डॉलर कमा सकता होगा, नब्बे हजार। ओके, मुझे डेटा कहीं ज्यादा तो नहीं डाल दिया। पेज ट्वेंटी थाउजेंड, पेज सीटीआर दो परसेंट माने और यहाँ पाँच डॉलर मान लें तो भी साठ हजार है, मतलब एक परसेंट के सीटीआर पे ये फर्क है। अच्छा, गूगल एडसेंस की कुछ पॉलिसीज चेंज हो रही हैं जनवरी 2024 से, उसका डिटेल्ड वीडियो हम बनाएंगे, बट गूगल एडसेंस ने ये बोला है कि जो आप कमाते थे उतना ही कमाएंगे, ठीक है ना। तो मोटा माटी ये करीब करीब साठ हजार डॉलर से लेकर के नब्बे हजार या हंड्रेड के डॉलर्स कमा रहा होगा एज कैलकुलेटर पर, ठीक है। इसने दस पंद्रह पोस्ट लिखी होंगी जो कि रैंक नहीं करती होंगी, और इसने बस एक कैलकुलेटर का टूल बनाया है। हमने पेज वन में देखा है ये रैंक कर रहा है, एग्जैक्ट मैच डोमेन है, एज कैलकुलेटर लिखा है इसने, इसलिए ये रैंक कर रहा है। अच्छा, इसके अलावा और कैसे कमा सकते हो आप? तो मान लीजिए आपकी ट्रैफिक नहीं आया, मान लीजिए आपका कुछ नहीं हुआ, आपने बोला अरे मैंने तो टूल की वेबसाइट बनाई और चली नहीं रही है मेरी, अब मैं कैसे कमाऊंगा पैसे? वो आपका स्किल बन गई है, आपको ये समझना रहेगा ये स्किल है। उस स्किल को यूज करके आप फाइवर में जा सकते हो, उस स्किल को यूज करके आप अपवर्क में जा सकते हो, उस स्किल को यूज करके आप किसी क्लाइंट को लिंक्डइन में रीच आउट कर सकते हो। You are a WordPress developer, आप WordPress के डेवलपर बन जाते हो। इससे आपको पीएचपी आने लगती है, आपको अभी coding नहीं करनी है, अभी ChatGPT कोड लिख के देगा आपको, पर आपको प्रोसेस समझ में आ जाएगा उसके बाद कि बनाते कैसे हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए एक लर्निंग भी रहेगी। आपका इन्वेस्टमेंट क्या रहेगा, एक डोमेन नेम लेना रहेगा, एक होस्टिंग लेनी रहेगी, दैट इज इट. वो चीजें हम बाद में बात करेंगे कितना पैसा लगेगा उसमें, बट इस स्किल को आप अपने पोर्टफोलियो वेबसाइट में डाल सकते हैं। आप फाइवर से क्लाइंट ढूंढ सकते हैं, आप अपवर्क से क्लाइंट ढूंढ सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है फाइवर और अपवर्क से क्लाइंट कैसे ढूंढते हैं तो अगेन कमेंट करें, हम उस पर एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाएंगे। इसके अलावा टूल्स के करीबन दस हजार टाइप के टूल हैं, मतलब एक नहीं है। तो हम अगर ए एच रेफ में जाएं, आप यहाँ पे बस कैलकुलेटर डालेंगे, आपके पास अगर ए एच नहीं रेफ नहीं होगा तो ये हम डेटा आपको दे देंगे, आप कमेंट करके बोलें कि हमें ये डेटा शेयर करें तो हम आपको ये शेयर कर देंगे। आप यहाँ पर कैलकुलेटर करके डालेंगे, आप रिलेटेड टर्म्स में डालेंगे, आप कैलकुलेटर करके जैसे ही डालेंगे तो आप देख लेंगे इतने सारे कीवर्ड्स आ रहे हैं। कितने कीवर्ड्स हैं? 2.2 मिलियन है ये, ठीक है ना, 2.2 मिलियन है। Auto loan, fraction, car loan, scientific, online, compound interest, final grade, pay check, tape, inflation, algebra, time, age, salary calculator, factoring, triangle, snow day calculator. Snow day calculator, अच्छा किस दिन स्नो गिरेगी उसका कैलकुलेटर होता है, तो हम डालते हैं स्नो डे कैलकुलेटर।
ठीक है। स्नो डे कैलकुलेटर करके भी एक साइट बनी, स्नो डे कैलकुलेटर, उसका ट्रैफिक कितना है, सेवेंटी फाइव के, सेवन के, एट के है इसका भी ट्रैफिक, ठीक है ना। तो ये सब यूएस यूके के ट्रैफिक्स हैं, यहाँ पे लोग देखते हैं किस दिन स्नो गिरेगी। स्नो डे कैलकुलेटर भी है, ठीक है ना, snow day calculator, BMI calculator women, BMI calculator women हम डालते हैं। चलिए गूगल में गए हम, बीएमआई कैलकुलेटर, तो बीएमआई कैलकुलेटर में कैलकुलेटर डॉट नेट ही आ रहा है, किसी ने बीएमआई हाइफन कैलकुलेटर करके नाम ही नहीं लिया होगा लग रहा है। तो आप देखेंगे अनलिमिटेड स्कोप है इन चीजों का, एक, एक दो लोग ही इस पे काम कर रहे हैं अच्छे से, बहुत से लोगों ने बनाई होगी साइटें, पर आप अगर वेरियस कैलकुलेटर्स बनाते जाएंगे, एक डोमेन नेम ले ले करके, time card calculator, simplify calculator, इनके ट्रैफिक देखिए हंड्रेड के, नाइन्टी के, एट्टी के, सेवेंटी के, और डिक्रीजिंग ऑर्डर में है ये, मतलब लो कंपटीशन हो जाएगा। सैलरी टू आर्ली कैलकुलेटर, इस पे एग्जैक्ट मैच डोमेन ले लो और उस पर बना दो। मार्जिन कैलकुलेटर, टिप कैलकुलेटर। अच्छा, ये जो कीवर्ड डिफिकल्टी होती है ना, इस पर आप अगर ध्यान देने लग जाएंगे बहुत ज्यादा, 86 है तो इस पर तो हम जिंदगी में कभी रैंक नहीं कर पाएंगे, तो इस पर कोई काम नहीं कर सकता। बट अगर आपको कीवर्ड डिफिकल्टी बहुत कम चाहिए है तो कीवर्ड डिफिकल्टी 20 तक अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे स्नो डे कैलकुलेटर है, बी ए एच कैलकुलेटर है, है ना, पी वैल्यू कैलकुलेटर है, इनके भी ट्रैफिक अच्छे हैं, ठीक है ना। तो आप इस टाइप से अपना कर सकते हैं डेटा। हम ये डेटा आपको दे देंगे, ये सारी चीजें हम आपको उसका प्रोसेस अभी बाद में बता देंगे, ये सारी चीजें आपको कैसे मिलेंगी। अब आपको एक एनालिसिस करने का तरीका समझ में आ गया है। अब मेरे हिसाब से आप एनालाइज कर सकते होंगे खुद से भी कि मुझे कौन सी चीज पे स्टार्ट करना है, ठीक है। मैं बोल दूं आप एज कैलकुलेटर ही बनाओ तो वो आपका डिसीजन होगा। मैं आइसा कैलकुलेटर बना रहा हूँ क्योंकि मुझे यूके में पता है आइसा रिलेटेड चीजें सर्च होती हैं। मैं यूके में रहता हूँ, मुझे यूके की चीजें पता है। आपको अगर आइसा कैलकुलेटर बनाना है आप कॉपी कर सकते हैं, बना सकते हैं, बट हाँ ISA calculator is more और लेस यूके बेस्ड, तो आपको पता होना चाहिए यहाँ के इर्द गिर्द और क्या चलता है। वो मुझे पता है चीजें, इसलिए मैं वो कर रहा हूँ एज एन एग्जाम्पल आपके लिए, एंड उसको मैं रैंक कराने की भी कोशिश करूंगा, ठीक है। अब रैंक होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, मैं बस कैलकुलेटर बनाऊंगा, डाल दूंगा, उसमें दो तीन कैलकुलेटर और बनाऊंगा और डाल दूंगा, और दैट इज इट. उसके अलावा मैं उस वेबसाइट में कुछ नहीं करूंगा, उसमें एडसेंस अप्लाई करने की कोशिश करूंगा, एडसेंस हो गया अप्रूव तो ठीक है, नहीं तो वो मैं अपने पोर्टफोलियो में डाल दूंगा, जिसको कि फिर हम अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखे रहेंगे कि हमने भी ऐसी वेबसाइट्स बनाई है, हमें coding आती है। That is my aim and that is why हम ये कोर्स भी बना रहे हैं, ठीक है ना। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है? अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हम ChatGPT का यूज करके आइसा कैलकुलेटर कैसे बनाएं। तो हम चलते हैं ChatGPT पर। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो चलिए ChatGPT पर क्या किया मैंने, सबसे पहले एक प्रॉम्प्ट दिया, I need to create a tools website in WordPress, please share the outline, क्योंकि मुझे ये नहीं पता कि मुझे क्या करना है, शुरुआत कर रहा हूँ ना मैं तो, तो मुझे तो ज्यादा चीजें पता नहीं होंगी। तो उसने बोला आपको निश डिफाइन करनी रहेगी, डोमेन नेम और होस्टिंग लेना रहेगा, ठीक है, WordPress इंस्टॉल करना रहेगा, एक थीम लेना रहेगा, एसेंशियल पेजेस बनाने रहेंगे आपको, ब्लॉग बनाना है, contact us, about us, tool, calculator, home, फिर उस website को कस्टमाइज करना रहेगा, फिर टूल्स एंड रिसोर्सेज डालने रहेंगे, सारी चीज़ें एसईओ करना रहेगा जो हम अभी आपको बताएंगे ही। ये सारी चीज़ें उसने भी हमें बता दी कि ऐसे ऐसे करना है, ठीक है ना। अब उसने बोला था निश सेलेक्ट करने के लिए, ये सारी चीज़ें मैंने पहले टाइप कर दी हैं ताकि इस वीडियो में आपको डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है ना। तो अब मैंने इसमें बोला फिर I have selected the niche as ISA calculator, please provide me all the code details to be added to create the ISA tool website. इसको मैंने बोल दिया I have zero coding knowledge and I want you to provide me all the steps on how to add the code to a WordPress website. ठीक है, तो वो समझ गया कि मैं आईसा मतलब इंडिविजुअल सेविंग्स अकाउंट की बात कर रहा हूँ और स्क्रैच से बनाना है। <clears throat> तो उसने बता दिया here is a basic example using HTML and JavaScript. इसके लिए आपको क्या करना रहेगा, create a new page in your WordPress dashboard, give it a title this, in the page add a custom HTML block, paste the following code, और उसने कोड दे दिया मुझे, ठीक है ना। तो अब इस कोड हमें <clears throat> डालना पड़ेगा website बनाने के लिए। तो अब हम पैरेलली एक website पहले बना लेते हैं, ठीक है ना। Website बनाएंगे, उसके बाद हम इस कोड को डालेंगे। ChatGPT ने हमें कुछ दे दिया है, अब इसको हमें टेस्ट करने के लिए हम एक website बना लेते हैं, उसमें डाल के देखते हैं कि ये चल भी रहा है कि नहीं, ठीक है ना। तो उसके लिए website बनाने के लिए आपको सबसे पहले, जैसा कि ChatGPT ने भी बोला है हमें, एक डोमेन नेम और एक होस्टिंग की आवश्यकता होगी। तो अब हम होस्टिंग के लिए आपको होस्टिंगर ही रिकमेंड करते हैं। होस्टिंगर अभी काफी Affordable Hosting है। तो होस्टिंगर से होस्टिंग लेने के लिए आपको क्या करना रहेगा, तो आपको क्या करना रहेगा, आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ ये इस टाइप का बॉक्स दिखेगा और यहाँ पर Affordable Hosting में एक लिंक दिखेगा, इस लिंक पर आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे ही आप इस लिंक पर करेंगे, क्लिक करेंगे, आपको बेस्ट डिस्काउंट ऑटोमेटिकली मिल जाना चाहिए। ये लिंक हमारी लेटेस्ट लिंक होती है, इसको क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इस लिंक को आप क्लिक करेंगे तभी हमें भी एफिलिएट कमीशन थोड़ा सा मिलता है, और जो हमें एफिलिएट कमीशन मिलता है उसके एवज में हम आपको गुडीज भी देंगे। गुडीज की वर्थ हमने यहाँ पे लिख रखी है, जो कि प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स होते हैं। आप उन प्रीमियम थीम एंड प्लगइन से मल्टीपल वेबसाइट्स बना सकते हैं। आपको एक ईमेल सपोर्ट भी मिलेगा और हम एक आपको वीआईपी ग्रुप में भी ऐड करेंगे जहां पर हम regular information around SEO share करते रहते हैं। तो मेक श्योर करना आप इस लिंक को क्लिक करें। जैसे ही हम इस लिंक को क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आएंगे। तो आप देख सकते हैं एक सौ उनतीस रुपये पर मंथ का प्लान है। आप यहाँ पर क्लेम डील पर जाएं, ठीक है, क्लेम डील पर जाएंगे, आपको यहाँ पर ऑलरेडी सारे प्लान्स दिखने लग जाएंगे, ठीक है। हम अब थोड़ी सी इन प्लान्स के बारे में बात कर लेते हैं। सिंगल का मतलब है एक website आप बना सकते हैं, बस उसमें एक ही चीज होगी, आपको डोमेन नेम का कॉस्ट देना पड़ेगा, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल है नहीं सिंगल होस्टिंग, इसलिए आप प्रीमियम पर जाएं या फिर बिजनेस पर जाएं। प्रीमियर और बिजनेस में क्या है, आप सौ वेबसाइट्स बना सकते हैं।
बिजनेस में परफॉर्मेंस ज़्यादा होगा, हार्ड डिस्क ज़्यादा है, बैकअप है डेली का, है ना, और अगर आपकी वेबसाइट रैंक करने लग जाएगी तो ये सारी चीज़ें काम आएंगी फ्यूचर में। फ्री डोमेन दोनों देने हैं, फ्री सीडीएन है। तो मान लीजिए जैसे कि आपने tool website बनाई और जो चलने लग गई जिनका कि वर्ल्ड वाइड ट्रैफिक है, तो CDN can help in. But अगर आप बिगनर हैं तो 100 वेबसाइट्स होस्ट करने के लिए प्रीमियम प्लान ठीक है अभी के लिए, आप इसको लीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं बिजनेस भी सही है तो बिजनेस का भी डिस्काउंट अभी बेस्ट ही चल रहा है और इसमें भी ऑफर है, ठीक है। और जो भी प्लान आप लें, आप इसके डिटेल्स पढ़ लें, आपको ठीक लगेगा तो ही लें। अगर आपको कुछ डाउट्स हैं तो आप होस्टिंगर सपोर्ट से पूछ सकते हैं। आप देखेंगे मैनेज्ड वर्ड WordPress है, इसमें अब अगर आपको ये सारी चीज़ें ऑब्जेक्ट कैश और ये सब नहीं पता है तो एक कैशिंग की टेक्निक होती है जो कि बिजनेस में आ जाती है आपके पास, तो फास्टर कैशिंग्स होती हैं, वो सारी चीज़ें हैं। तो और मैं एक चीज़ बता देता हूँ, tool website एक बनाने का कोई फ़ायदा रहेगा नहीं, आपको चार पांच टूल देखने रहेंगे, चार पांच टूल की वेबसाइट बनाएं, उससे रिलेटेड पोर्टफोलियो बनाएं और उससे रिलेटेड आप इनकम जनरेट करने की कोशिश करें। आप यहाँ पर ऐड टू कार्ट करें, ऐड टू कार्ट करने के बाद ये वन मंथ भी देता है सिक्स फोर्टी नाइन में, जिसका कि कोई यूज़ नहीं है। वन मंथ के लिए आप ब्लॉगिंग भी नहीं कर सकते, tool website कुछ भी नहीं कर सकते। अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो फिर अगर ब्लॉगर पे चले जाएं। अगर आपको ब्लॉगर के बारे में नहीं पता है और उसके बारे में डिटेल्ड कोर्स चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें। और अगर अभी तक वीडियो अच्छा लगा हो तो यार प्लीज़ लाइक कर देना, एज लाइक करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। अच्छा, 12 मंथ, 24 मंथ, 48 मंथ है, रेट आप देख सकते हैं। और अगर ये नहीं समझ में आता है कि कौन सा प्लान बेटर है तो इसका भी कैलकुलेटर बनवा सकते हो आप, ठीक है ना, कि होस्टिंग प्लान कैलकुलेटर। ये मुझे आइडिया अभी अभी आया है, तो इस आइडिया को भी आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है ना, कि होस्टिंग में अगर 48 महीने की लेंगे आप, 24 महीने की लेंगे तो कितना डिफरेंस होगा, ठीक है ना, तो वो भी आप कर सकते हो। इनपुट प्राइस वो डालेंगे और कुछ कुछ डेटा आ जाएगा। तो हम सजेस्ट करेंगे 48 मंथ, बिकॉज ये 129 रुपीज़ की ही पड़ेगी और 4 साल के लिए आपको जो इसकी कॉस्ट होगी और 12 महीने की कॉस्ट होगी ना, तो 12 महीने की कॉस्ट का डबल करोगे ना आप, तो आपको 50 मंथ की होस्टिंग मिल जाएगी इसमें ऑलमोस्ट। तो आप देख सकते हो कि आपको एक साल का एक्स्ट्रा पैसा देने में सवा चार साल करीब की होस्टिंग मिल रही है। तो वो आपके ऊपर है, आपको जो ठीक लगे वो करें। अभी इसके ऊपर और डिस्काउंट होगा, ये 7,430 का है 48 महीने का। अगर आप 12 महीने करेंगे तो यहाँ देख लीजिए ये 3,441 का है, ठीक है ना, 3441 एंड 48 मंथ का है 7400। नाउ एक Coupon Code है जिसको आप यूज करेंगे SEOPAVAN, तो आपको इंडस्ट्री का बेस्ट डिस्काउंट ऑलरेडी और मिल जाएगा जो कि अराउंड 10% है। तो आप देख सकते हैं 6,687 की आपको पड़ रही है। 12 मंथ की 3,400 की कुछ पड़ रही थी, ये आपको 6,687 की पड़ेगी। तो ये आपके ऊपर है, आप कौन सी होस्टिंग लेना चाहते हैं। यहाँ पर फिर पेमेंट मेथड है, अगर आप इंडिया से ले रहे हैं तो आपके पास बहुत सारे हैं, अगर आप यूके से लेंगे तो आपको दूसरे पेमेंट मेथड्स दिखेंगे, करेंसी चेंज हो जाएगी, discount will still remain the same and US any other countries में भी वो सिमिलर रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पर सबमिट सिक्योर पेमेंट करेंगे आप तो वो पेमेंट गेटवे में जाएगा, वहां से वो पेमेंट इनिशिएट हो जाएगा। जैसे ही आप पेमेंट इनिशिएट हो जाएगा, आपको सारी चीजें हो जाएंगी, तो आपको इस तरीके से एक मेल भी आ जाएगी। ये जो मेल है आप इसे हमें फॉरवर्ड कर दीजिए और इसके साथ एक इनवॉइस है, उसका एक ईमेल आईडी दिया होगा हमारे डिस्क्रिप्शन में, उस पर फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि हम सारी गुडीज और जो भी ChatGPT से हम टूल्स बनाएंगे उसकी स्क्रिप्ट्स हम सारी उन उस जगह आपको दे देंगे उसके वैलिडेशन के बाद, ताकि आपको वो website बनानी है तो आप बना सकते। कोई और बनानी है आप हमें ईमेल करके पूछ सकते हैं, हम आपको टिप्स बता देंगे। अब आप जैसे ही होस्टिंग ले लेंगे, आप फिर होस्टिंगर डॉट इन पर जाएं, होस्टिंगर डॉट इन पर लॉगिन पर जाएं। आपने जब होस्टिंग ली होगी तो अपना एक ईमेल आईडी और पासवर्ड बनाया होगा, उससे आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने जीमेल से ली है तो आप जीमेल से साइन इन कर सकते हैं। हमारा जीमेल से है, हम ऑलरेडी बिजनेस होस्टिंग पे ही काम करते हैं, हमारी बहुत सारी वेबसाइट्स इसमें अभी ऑलरेडी होस्टेड है, तो इसलिए हमने आपको पूरा परचेज सिनेरियो नहीं दिखाया है। अच्छा, इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जब आप पहली बार लेंगे तो यहाँ पर एक क्लेम डोमेन का ऑप्शन आएगा, वहां से आप एक डोमेन नेम ले सकते हैं। अब हमें ChatGPT ने बोला था हमें डोमेन नेम भी लेना है, तो आप ऊपर देखेंगे ना तो ऊपर एक डोमेन का ऑप्शन आ रहा है। इस डोमेन के ऑप्शन को आप जाएंगे, यहाँ पर करेंगे गेट अ न्यू डोमेन, ठीक है। तो यहाँ पर आप डाल सकते हो, जैसे मुझे लेना है आइसा कैलकुलेटर का, ठीक है ना। मैंने आइसा कैलकुलेटर डाला, आइसा हाइफन कैलकुलेटर, ठीक है। यहाँ पर आइसा कैलकुलेटर नाम से बहुत सारे डोमेन्स आने लग गए हैं। अच्छा, एक थोड़ी सी और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ मैं। आप गोडैडी पे जाओ, ठीक है, गोडैडी पर आप डालो बी एम आई कैलकुलेटर। आप देख रहे हो B M I calculator dot com कितने में बिक रहा है। इसने साइट बनाई नहीं है, ये प्रीमियम डोमेन है। ये बोल रहा है कि अगर आपको लेना है तो फिफ्टी टू थाउजेंड पाउंड है, मतलब बावन लाख का ये डोमेन है। तो आप समझ रहे हो कैलकुलेटर की वैल्यू, ठीक है। चलो आप नीचे जाके देखो, B M I calculator dot net आठ लाख का डोमेन है, ओके। और आप जितने भी कैलकुलेटर रिलेटेड कीवर्ड पे जाएंगे ना, वो डोमेन बहुत महंगे होते जा रहे हैं एक्चुअल वाले में। आप यहाँ पे डालो B B M R calculator, B M R calculator भी बाईस लाख का बिक रहा है, ठीक है ना, डॉट कॉम। तो डॉट कॉम और डॉट नेट की बहुत वैल्यू है डोमेन वाइज भी, और आप एज अ डोमेन इन्वेस्टिंग भी कर सकते हो, कोई नई चीज आई है जिसको कैलकुलेट करना हो, ठीक है ना। होस्टिंग प्लान कैलकुलेटर कहो, वो ट्रेंडिंग हो जाए फ्यूचर में, ये एक आइडिया है। तो अब हम वापस आइसा हाइफन कैलकुलेटर पे देखते हैं। तो आइसा हाइफन कैलकुलेटर डॉट नेट करके एक डोमेन था जो मुझे मिला, करीबन हजार रुपए का था। मैंने वो डोमेन खरीद लिया। यहाँ पे खरीदने के लिए आपको कुछ नहीं करना रहेगा। जैसे ये डोमेन है, यहाँ पे गए, बाय डोमेन में गए, वो डिटेल्स पूछेगा आपसे, आप यहाँ कंप्लीट पेमेंट करेंगे, ये डोमेन आपका हो गया। तो होस्टिंगर में ये भी फायदा है, अब आपको गोडैडी में जाके नहीं करना ये सब, तो आपको इधर उधर जाना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। अब डोमेन ले लिया हमने, हमने होस्टिंग ले ली है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें उसमें WordPress सेटअप करना है। WordPress सेटअप करने के लिए आपको क्या करना रहेगा, आप जाएं वेबसाइट्स में, यहाँ पे दिखेगा आपको क्रिएट और माइग्रेट अ website, यहाँ पर क्लिक करें, what is your website type. अब इनको भी नहीं पता कि टूल्स भी एक टाइप होता है, तो इसको स्किप कर दीजिए और create a new website, yes, WordPress, yes, WordPress में हम बनाना है। यहाँ पे ये जो पासवर्ड होगा ना, इसको ध्यान से रखिएगा, क्योंकि अगर आप भूल गए तो आपकी वेबसाइट गई, वेबसाइट जाएगी नहीं। बेसिकली क्या होगा कि आप वेबसाइट में लॉगिन नहीं कर पाओगे, नहीं तो आपको फिर होस्टिंगर से कांटेक्ट करना, रीसेट कराना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करें और यहाँ पर जो प्लगइन्स आ रहे हैं, इन प्लगइन्स की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम ब्लॉगिंग तो कर नहीं रहे हैं, हम टूल बना रहे हैं, तो इनको स्किप कर देते हैं। थीम अभी हम एक अच्छी सी डाल देंगे। Choose a domain aisa hyphen calculator dot net, select. तो देखिए एक मिनट में उसने WordPress इंस्टॉल कर दिया। अब इन दोनों बॉक्सेस में कंट्रोल पैनल क्या होता है, आपका बैकएंड होता है। तो tool website में कभी-कभी ये चाहिए पड़ सकता है, ठीक है ना। अगर आप पीएचपी रिलेटेड या कुछ ऐसे कोड लिखेंगे जो आपको बताएगा ChatGPT ही। ये देखिए इसने एसएसएल भी अपने आप ही इंस्टॉल कर दिया, हमने बोला नहीं था पर इसने कर दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे आप वेबसाइट के बैकएंड में डायरेक्ट डैशबोर्ड में जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप एडमिन पैनल पे क्लिक करें और माइंड ब्लोइंग वेबसाइट बन गई है आपकी। माइंड ब्लोइंग तो नहीं है, अभी हम बनाते हैं इसको। आप यहाँ पर जाकर डैशबोर्ड में क्लिक करिए। अच्छा, tool website में क्या है, बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं करना है हमें, ठीक है ना। तो इसमें मिनिमम कस्टमाइजेशन होते हैं, पर एक बेसिक सेटिंग्स करनी रहेगी, तो मैं वो आपको बता देता हूँ। आप जाएं परमा लिंक्स में, परमा लिंक्स में परमा लिंक टाइप पोस्ट कर दीजिए, ठीक है ना। बस ये चेंज ज़रूर देखिएगा और इसके बाद जो जो चेंजेस होंगे हम करते जाएंगे, ठीक है। अब हम जाते हैं वापस अपने ChatGPT पर। तो ChatGPT ने हमें क्या बोला है, ChatGPT जी ने बोला है कि create a new page in your WordPress dashboard, give it a title AISA calculator. तो यहाँ पे आप देखेंगे पेज ऐड न्यू, इसका टाइटल दे दिया हमने आइसा कैलकुलेटर।
ठीक है, अब उसने क्या बोला है, in the page editor add a custom HTML block. तो यहाँ पे जो प्लस दिख रहा है ना, इस पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पे कस्टम HTML block दिख जाएगा, ये रहा। और ये बोला है paste the code in the custom HTML block. तो कॉपी कोड, कोड को हमने कॉपी किया और यहाँ पेस्ट कर दिया और प्रीव्यू करेंगे तो भाई साहब कैलकुलेटर बन गया। चलिए हम इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट करते हैं 500 पाउंड, एनुअल कंट्रीब्यूशन कर दिया हमने मान लीजिए 10,000 5 साल के लिए, कैलकुलेट। अब इसने रिजल्ट दे दिया 50,500 पाउंड 5 साल में, पर इसने क्या किया है, सिंपली 10,000 को 5 से मल्टीप्लाई किया, उसमें 500 जोड़ दिए। पर ये ऐसा कैलकुलेटर तो नहीं है क्योंकि इसमें कुछ कैलकुलेट ही नहीं हो रहा है। तो हमें ChatGPT से अब फिर और बातचीत करनी पड़ेगी। तो लेट्स टॉक अगेन। तो हमने क्या किया, फिर अगला प्रॉम्प्ट दिया, thanks, please add an input column for interest rate as well where user can input the interest rate and based on that please compute the output. तो ऐसा है इंडिविजुअल सेविंग्स अकाउंट। अब जैसे कि मैंने बोला मुझे पता है इसके बारे में, तो मुझे पता है कि इस कैलकुलेटर में <clears throat> जिस इंटरेस्ट पर मैं डिपॉजिट करूंगा उससे मुझे रिटर्न मिलेगा, जैसे कि एक सेविंग्स डिपॉजिट होता है इंडिया में वैसे ही है। तो उसने बोला ठीक है, certainly we can add the input. उसने फिर वही कोड दे दिया, इसको मैंने कॉपी किया, कॉपी कोड, और यहाँ पर मैं HTML में जाऊंगा वापस से और इसको डिलीट कर दूंगा और यहाँ इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए एक और कॉलम ऐड हो गया, मतलब कुछ करना ही नहीं पड़ा आपको, बस उसने ऐड कर दिया। अगर कोई डेवलपर होता ना तो इसके लिए 4 दिन का तो एफर्ट मांग लेता। मतलब मैं IT industry से हूँ तो मुझे पता है कि क्या होता है एफर्ट वगैरह, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर 500 डाला, 10,000 डाला, अब नंबर ऑफ ईयर्स 5 डाल दिए, इंटरेस्ट रेट 5 है, कैलकुलेट पर क्लिक किया तो अगेन वो 58,657 आने लग गया, जो कि हाँ मोर और लेस सही है। तो अब मुझे ये पता है कि ये ठीक हो गया है, अब मेरे को ये ठीक लगने लग रहा है और मुझे अब इस टूल में ये समझ में आ गया है कि ये मेरा टूल बन चुका है। इसको अब हमें रूपरेखा या रंग रोगन करना रहेगा, जो कि WordPress की स्टाइल में इजीली हो जाता है। तो हम इसको एज अ सेव ड्राफ्ट कर लेते हैं अभी के लिए। तो अभी तो हमने इसको सेव ड्राफ्ट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम पेजेस पर जाएंगे। पेजेस में ये जो प्राइवेसी पॉलिसी है इसको हमें बनाना पड़ेगा, उसके लिए भी हम अभी सारी चीजें करेंगे। इसको तो अभी मैं बिन में डाल देता हूँ और यहाँ पर पोस्ट में जाकर ऑल पोस्ट में आप जाएं, यहाँ पर एक हेलो वर्ल्ड की पोस्ट होगा, उसे भी बिन में डाल दीजिए। अब आप एक, आपको क्या करना रहेगा, अब, अब इसमें हमें थोड़े से सेटिंग्स और देखनी रहेंगी। तो जनरल में आप जाएं, जनरल में जा करके आपका साइट का टाइटल जो है, आपका कीवर्ड मेरा है आइसा कैलकुलेटर डॉट नेट और ऐसा कुछ है नहीं मेरा। WordPress यूआरएल में यहाँ एचटीटीपी है, यहाँ पर एस लगा देंगे आप लोग, ठीक है। टाइम जोन जो करना है आप वो कर लीजिए, इसमें कोई चेंज करना नहीं रहेगा। रीडिंग में एग्जर्ट कर दीजिए, अगर आप फ्यूचर में ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं तो वो सही दिखे। फुल टेक्स्ट में क्या होता है कि कैटेगरी में ही सारी चीजें दिखने लगती हैं, तो मेक श्योर करें इधर एग्जर्ट डाल दें। डिस्कशन में कोई चेंज नहीं है, मीडिया में कोई चेंज नहीं करना है। ये बेसिक हो गया। <clears throat> अब आप जाएं प्लगइन्स में, इंस्टॉल्ड प्लगइन्स पर जाकर के देखें। इधर पर अभी एक होस्टिंगर का प्लगइन है, एक लाइट स्पीड है, तो होस्टिंगर के प्लगइन की हमें अभी कोई आवश्यकता नहीं है, तो इसको हमने डिलीट कर दिया है। अब हम चलिए Website देखते हैं कैसी दिख रही है। Website देखिए अब कुछ इस टाइप से दिख रही है, है ना, तो बहुत ही बेसिक है। अब यहीं पर मुझे टूल दिखाना है इसी पेज पे, राइट, मुझे तो होम पेज पे ही टूल दिखाना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं अब पेजेस में जाऊंगा, ऑल पेजेस में, यहाँ पर मैं इसको क्विक एडिट करके इसको इसका स्टेटस पब्लिश्ड कर दूंगा और अपडेट कर देता हूँ। <clears throat> ठीक है, तो ये मेरी पोस्ट बन गई है, ये पेज अब ये इस टाइप से दिख रहा है। इसको मुझे होम में नहीं दिख रहा है, होम में अभी भी माइंड ब्लोन ही आ रहा है, तो माइंड ब्लोन की जगह मुझे मेन चाहिए है। तो उसके लिए आपको क्या करना रहेगा, आप सेटिंग्स में जाएं, सेटिंग्स में आप जाएं रीडिंग पर, रीडिंग में जाएं स्टैटिक पेज, यहाँ पर होम पेज कर दें आप आइसा कैलकुलेटर, और यहाँ पर सेव चेंजेस कर दीजिए। अब हम जाते हैं Website में, इसको रिफ्रेश करके देखते हैं। ये देखिए अब इसमें तो क्या है, कुछ भी नहीं दिख रहा है और बिल्कुल ही अजीब सा दिख रहा है। तो इसको तो थोड़ा सा रंग रोगन हमें करना पड़ेगा, राइट। तो इसके लिए हमें एक थीम डालनी पड़ेगी। तो अब हम थीम कौन सी डालेंगे, फ्री थीम डाल रहे हैं। प्रीमियम थीम जो है हम वो आपको देंगे, बट इसके लिए प्रीमियम की भी जरूरत होती नहीं है, है ना। इतना कुछ प्रीमियम वाला काम हमने नहीं किया, मेन coding स्किल्स हैं, तो वो कोड तो आपका ChatGPT कर रहा है और रंग रोगन आपको आता ही है। आप या तो एस्ट्रा डाल लो या जनरेट प्रेस डाल दो। तो मैं जनरेट प्रेस इसके लिए फेवर करूंगा क्योंकि थोड़ा सा इजी टू कस्टमाइज है फ्री वाला वर्जन भी। तो आप जनरेट प्रेस सर्च करेंगे, जनरेट प्रेस आ गई, यहाँ पर इंस्टॉल, तो ये जनरेट प्रेस थीम इंस्टॉल हो गई है। अब हम देखते हैं इसका कैसा हुआ, थोड़ा सा ठीक हो गया, देखिए, है ना, बॉक्सेस बॉक्सेस अपने आप ही ठीक होने लग गए, कैलकुलेट का बटन अपने आप बटन बन गया है, हमने नहीं बनाया, बट ये साइड बार मुझे नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ टॉप में ना कस्टमाइज लिखा हुआ है, यहाँ पर जाऊंगा, यहाँ पर मैं लेआउट पे जाऊंगा, लेआउट में मैं साइड बार पर जाऊंगा, साइड बार लेआउट में मैं बोल दूंगा नो साइड बार, यहाँ पर भी नो साइड बार, यहाँ पर भी नो साइड बार, और इसको पब्लिश कर देता हूँ। अब आप देखिए यहाँ से साइड बार हट गया है, ये एक पेज आने लग गया है। अब इस पेज में यहाँ पर आइसा कैलकुलेटर फिर से आ रहा है, तो इसको हटाने के लिए हमें क्या करना रहेगा, हमें जाना पड़ेगा मेनू में।
मेनू में आप यहाँ इस मेनू में ये बना हुआ है डिफॉल्ट, तो हम एक मेनू बनाते हैं हेडर। इस पेज को करते हैं रिमूव और क्रिएट करते हैं हम मेनू। और मेनू में मैनेज लोकेशन में जा करके हेडर लिखते हैं, सेव चेंजेस। अब हम देखते हैं ये हट गया, बिल्कुल हट गया। पर ये टूल अभी भी इतना अच्छा मुझे तो नहीं लग रहा है, आप लोगों को कैसा लग रहा है पता नहीं। बट अब इसमें मुझे कंटेंट भी डालना पड़ेगा, राइट? कुछ तो कंटेंट डालूं मैं। तो मैं वापस से ChatGPT के पास जाता हूँ। मैं ChatGPT के पास गया, मैंने बोला can you write a blog post for the about tool for users with instruction manual so that you can use, because tool use करना है तो उसको इंस्ट्रक्शन मैनुअल्स देने पड़ेंगे। तो उसने मुझे टूल दे दिया अच्छा खासे स्टेप के साथ। अब लोग तो बोलते हैं कि कंटेंट तो रैंक नहीं करेगा क्योंकि एआई कंटेंट है, तो एआई कंटेंट है तो भैया चेक करना पड़ेगा एआई है कि नहीं है, ह्यूमन रिटर्न है। कुछ लोग तो ह्यूमन से लिखवाते हैं तो वो अच्छा होता होगा। तो हम क्या करते हैं, हम गूगल में जाते हैं, हम बोलते हैं एआई कंटेंट डिटेक्टर, यहाँ पे राइटर ये है, ठीक है ना। इधर पे हम टेक्स्ट डाल देते हैं, कैरेक्टर की कुछ लिमिटेशंस हैं फ्री वाले में, तो हम थोड़ा सा कंटेंट हटा देते हैं, इससे स्टेप सेवन तक हटा देते हैं। अब देखते हैं कि अब एआई ने से ही तो उठाया है हमने। अरे ये टूल तो बोल रहा है ह्यूमन जनरेटेड है, वो भी 98%। तो अब I don't know कि गूगल भी समझ पाएगा कि नहीं कि एआई ने लिखा है कि ह्यूमन ने लिखा है। अगर ये एआई जनरेटेड बोलता तो मैं ChatGPT को ही बोलूंगा कि इसको ह्यूमन रिलेटेड लिख के दे दो, क्योंकि हर इंडस्ट्री में टूल्स ही हैं। गूगल में कोई बंदा मैनुअली नहीं चेक करता है, उसमें भी एक कोड लिखा गया हो। मैं IT industry से हूँ, मैं एआई समझता हूँ, ठीक है ना। तो बिना coding, बिना लॉजिक के कुछ नहीं हो सकता है। कंटेंट को समझना कि क्या वो ह्यूमन ने लिखा है, क्या वो एआई ने लिखा है, is based on certain words, certain phrases. अगर आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग नहीं आती है तो कमेंट करें कि प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का कोर्स लाएं, मैं एक डिटेल्ड कोर्स बनाऊंगा prompt engineering related. But it is all about prompt engineering, it is about understanding the algorithm, how things work. इसने इसको ह्यूमन रिलेटेड कंटेंट बोल दिया है, पर अब इसका प्लैक चेक भी करना है, ठीक है ना। तो प्लैक चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, हमने आपके लिए फ्री टूल बना रखा है। आप जाएं Deepawali SEO tips SEO tools में, प्लेगरिज्म चेकर, प्लेगरिज्म चेकर में जाकर के आप वो कंटेंट डालें और आप उधर से प्लैक चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप प्लैक चेक कर लीजिएगा। मैंने प्लैक चेक कर लिया है तो ये हंड्रेड परसेंट प्लैक फ्री है। मैं अपने ही क्रेडिट क्यों यूज़ करूं, क्योंकि इसके लिए पैसा लगता है मुझे, तो इसलिए अब ये कंटेंट आ गया है। अब मैं इसे कॉपी करता हूँ। इसको कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर एडिट पेज में जाऊँगा।
एडिट पेज में जाकर के मैं यहाँ पर प्लस पे बटन क्लिक करूँगा और यहाँ पर पैराग्राफ ही ले लेते हैं और पेस्ट मार देते हैं सारा कुछ। तो पेस्ट मारा, इंट्रोडक्शन इसको मैं एच थ्री कर देता हूँ। चलिए इसको मैंने सारा एच थ्री कर दिया। यहाँ कॉन्टैक्ट अस में कोई इन्होंने लिंक दे रखा है ChatGPT ने, पहले तो कोई लिंक देता नहीं था, अब ये लिंक भी देने लग गया है। <clears throat> तो इन सब चीज़ों को मैं हटा देता हूँ। एक बार मैंने पोस्ट को पढ़ लिया है, मुझे स्टेप्स ठीक लग रहे हैं, अगर कुछ होगा तो आप इसमें अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। तो ऐसा नहीं है आपको नहीं पढ़ना है, आपको हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट नहीं करना है, आपको कंटेंट को पढ़ना जरूर पड़ेगा। ओके, <clears throat> और कंटेंट को इस हिसाब से पढ़ना है कि आप ये सोचो कि आप इस कंटेंट को पढ़ करके वो टूल यूज करने वाले हो। ये नहीं सोचना है आपको, या तो आप किसी अपने दोस्त से पढ़वाओ या फैमिली मेंबर से पढ़वाओ कि चलो इस टूल को यूज कर सकते हैं, उनका फीडबैक ले लो एक बार, क्योंकि tool website एक बार बनाई उसके बाद कुछ नहीं करना है उसमें, तो एक ही बार की मेहनत है, उसके लिए आपको थोड़ा सा परिश्रम करना पड़ेगा, थोड़े से इधर उधर लोगों से बातचीत भी कर सकते हो आप कि इसको फीडबैक दे दो भाई थोड़ा सा, ठीक है ना। ये हो गया। अब हम इसका पेज व्यू करते हैं, ये देखिए अब इसने कंटेंट भी लिख दिया हमारे लिए। अब हमें इसमें मैंडेटरी पेजेस बनाने होंगे। मैंडेटरी पेजेस बनाने के लिए भी हम लोगों ने आपके लिए एक टूल बना रखे हैं। आप जाएं AdSense mandatory page generator tool, तो यहाँ पर आएंगे आप, यहाँ पर देखेंगे free mandatory AdSense page generator tool, about us, contact us, privacy policy, terms and condition, disclaimer. ये पांच पेज बनाने रहेंगे आपको, ठीक है। तो हम एक एक करके बनाते हैं। तो हम अबाउट अस बनाते हैं। अबाउट अस में वेबसाइट का नाम है आइसा कैलकुलेटर, टाइप है कैलकुलेटर, टूल्स वेबसाइट है जनरेट। यहाँ पर कॉपी कोड करना है, ये भी सेम तरीका ही है। तो यहाँ पर आप जाएं पेजेस में, ऐड न्यू, ऐड न्यू करें, यहाँ पर लिखें अबाउट अस और यहाँ पर जाएं कस्टम एच टी एम एल paste करें, प्रीव्यू देखें, ठीक है, पब्लिश कर दें। ये अबाउट अस पेज बन गया। चलिए मैं इसी टाइप से पांचों पेज बनाता हूँ और फिर उसके बाद हम इस वीडियो में आते हैं। सेम प्रोसेस रहेगा, मैं जस्ट बना रहा हूँ अभी, तो ठीक है, वीडियो को अभी मैं पॉज करता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने पांचों पेज बना लिए, about us, contact us, disclaimer, privacy policy, terms and conditions. अब इसको हमें हेडर में दिखाना है, उसके लिए हम जाएंगे अपीयरेंसेज में, मेनू में, सेलेक्ट ऑल, पांचों पेज ऐड टू मेनू, पांचों पेज ऐड हो गए हैं। सेव मेनू, हेडर ऑलरेडी दिख रहा है। हम जाते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे पूरे पांचों पेज आ गए। ठीक है, ये हमारी टूल की वेबसाइट बन गई है। अब ये रैंक होगी नहीं होगी ये मुझे भी नहीं पता है, बट हाँ इसमें मैं कीवर्ड थोड़ी सी स्टफिंग कर लूंगा। ऐसा कैलकुलेटर ऑलरेडी है तीन चार बार, और मैं इसमें पर मुझे ये थोड़ा सा लुक है, ये अभी भी बॉक्सेस क्या है अलाइंड नहीं है, तो मुझे इतना अच्छा लुक लग नहीं रहा है। तो मैं चलिए ChatGPT को एक और प्रॉम्प्ट दे के देखता हूँ कि कुछ मदद कर दे वो, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया, मैंने इसके बाद जस्ट एक प्रॉम्प्ट दिया, thanks tool visualization need to be aligned as boxes are not coming in line with the theme, can you write the HTML and make sure the look and feel is consistent and all the input boxes are aligned. ये आप हिंदी में भी लिख सकते हो, आप ट्राई कर सकते हो, सेम रिजल्ट ही आएंगे, same result in the sense changes होंगे थोड़े से, बट आपको समझ में आ जाएगा। उसने बोल दिया ठीक है, मैंने कुछ कुछ लिख दिया, अब मुझे तो समझ नहीं आया, चलो मैंने तो कॉपी करना था कोड, कॉपी किया, यहाँ पे एडिट पेज में गए, एडिट पेज में जा करके ये रहा कोड, कंट्रोल वी, प्रीव्यू। ओ भाई साहब, ये तो इसने अच्छा खासा व्यू दे दिया। देखते हैं क्या बना दिया इसने अब। अरे भाई ये देखिए, मतलब एक, एक कोड ने, ओ भाई, मैं I don't have words, but हाँ it is amazing, it is so quick. इस चीज को करने में एज अ डेवलपर बहुत टाइम लगता है, मैं जानता हूँ। हर सीएसएस को टेस्ट करना रहता है, कलर थीम्स टेस्ट करनी रहती है, बॉक्स की साइजेस देखनी रहती है, टाइम लगता है। एक दो मिनट का काम नहीं है ये जो ChatGPT ने कर दिया है हमारे लिए। और एक बार आप इसके हैबिचुअल हो जाओगे तो वो चीजें और इतनी अच्छी अच्छी बनाएगा कि आपको भी यकीन नहीं होगा। तो मेरा आइसा कैलकुलेटर की वेबसाइट बन गई है। इसमें ये देखिए स्टेप्स वगैरह सारे कितने अच्छे से आ रहे हैं। इसमें मैं थोड़े दिनों में एडसेंस भी अप्लाई करूंगा, एडसेंस अप्लाई करूंगा और उसके बाद मैं इससे देखता हूँ अर्निंग कैसे करूंगा। बट इसको मैं अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट भी मान रहा हूँ, तो इसे मैं अपने पोर्टफोलियो में भी डालूंगा, ठीक है। अब इसके आगे आपको और क्या करना रहेगा, प्लगइन्स में आप रैंक मैथ और गूगल साइट किट डाल दीजिए, क्योंकि गूगल साइट किट से आप इसे गूगल सर्च कंसोल और गूगल एनालिटिक्स से कनेक्ट कर सकते हैं ताकि आपको डेटा दिखता रहे, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे ऐड न्यू, यहाँ पर आप सर्च करेंगे रैंक मैथ एक्टिवेट। तो रैंक मैथ में मैं अभी कोई सेटिंग्स नहीं करने वाला हूँ, ठीक है ना। रैंक मैथ अभी इसके लिए इतना इम्पोर्टेंट है नहीं, आ, क्योंकि मेरी एक पेज की वेबसाइट है और उस, उस पेज में मुझे बस मेटा और कीवर्ड देखना है। तो उस पेज में मैं जाऊंगा, उस पेज के लिए मैं यहाँ पर ही एडिट में जा करके इसका मेटा डिस्क्रिप्शन और जो कीवर्ड्स हैं बस मैं वो चीज़ें यहाँ पर डाल के देख लूंगा। आइसा कैलकुलेटर, ठीक है। आइसा कैलकुलेटर पर क्या बोल रहा है ये आप देखेंगे, इसने बोला है कि the focus keyword is not in the meta description. तो मेटा डिस्क्रिप्शन क्या होता है, या तो आप पहला पैराग्राफ लिख दो, या फिर यहाँ एडिट स्निपेट में जाओ और यहाँ पर जो क्या यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है यहाँ पर लिख दो आइसा फ्री आइसा। तो इसको भी मैं बोलता हूँ ChatGPT को ही, ठीक है ना, कि please create a meta description with focus keyword ISA calculator. तो इसने बना दिया एक मेटा डिस्क्रिप्शन, ठीक है। इसमें अगर आपको और कुछ चेंजेस करने हो वो कर सकते हैं। ये भी एआई से ही जनरेट कर रहा है रैंक मैथ। ओके, <clears throat> अब ये मैंने डाल दिया है और यहाँ मेरा ग्रीन हो गया। मतलब मैं इतना ग्रीन और ये इसमें बिलीव नहीं करता हूँ, बट क्योंकि tool website है तो ऐड इंटरनल लिंक अब होम पेज ही है, उसमें और क्या ही ऐड करूंगा। अगर मैं कोई और टूल बनाऊंगा तो है इमेज, अगर मुझे इमेज डालनी होगी तो डालूंगा, otherwise it is okay. Content readability, you are not using rich media like <clears throat> images. मैं एक चीज और कर सकता हूँ बस इस टूल को यूज करने के लिए एक वीडियो बना दूं, ऐसा ही मतलब जिफ करके होता है ना, जो जिफ वीडियो, तो वैसा कुछ वीडियो बना करके मैं डाल सकता हूँ इसमें। उससे आगे मैं और कुछ नहीं करूंगा। इसके अलावा आप प्लगइन्स में जाएं, प्लगइन्स में फिर गूगल साइट किट डाल दीजिए, ठीक है ना। तो गूगल साइट किट के लिए आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पर डालना रहेगा साइट। तो आपने जैसे ही डाला साइट स्पेस किट, ये देखिए साइट किट आ गया। इसको इंस्टॉल एक्टिवेट करें। आप देखेंगे यहाँ पे साइट किट दिखने लग गया है। आप देखेंगे ऊपर ये साइट किट है, यहाँ के डैशबोर्ड में जाइए, यहाँ पर आप कनेक्ट करेंगे तो आपका एनालिटिक्स और सर्च कंसोल कनेक्ट हो जाना चाहिए। तो मैं करता हूँ साइन इन विद गूगल, अपने गूगल आईडी से मैंने साइन इन कर दिया है। कंटिन्यू, वेरीफाई, तो गूगल इसमें अपने आप ही एच टी एम एल कोड डाल देगा, ठीक है ना, जिसके बेसिस पे वो वैलिडेट करेगा। साइट किट प्लगइन क्या करता है, ये सारी चीजें ऑटोमेटिकली कर देता है। Then set up a search console, yes set it up, go to my dashboard. Now मेरा सर्च कंसोल भी सेटअप हो गया है। कैशिंग के लिए लाइट स्पीड कैश है, नहीं तो डब्ल्यू पी रॉकेट हम आपको देंगे, आप वो भी यूज कर सकते हैं। अब <clears throat> ये मेरी वेबसाइट बन गई है। अब इसके बाद मैं इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करूंगा। अगर मैं कुछ नया टूल बनाऊंगा तो मैं इसमें डाल दूंगा, अदरवाइज इसमें और कोई चेंजेस होने नहीं वाले हैं, ठीक है। आप देखेंगे साइट कैसी दिख रही है। साइट एक नॉर्मल tool website की तरह ही दिख रही है, पूरा पेज है। इसमें मैं एडसेंस अप्लाई करूंगा, देखते हैं एडसेंस अप्रूव होता है कि नहीं, और उसके लिए हम अपडेट डाल देंगे कमेंट्स में जैसे ही एडसेंस अप्रूव होगा। पर हाँ, वीडियो पब्लिश होने के बाद ही हो सकता है एडसेंस अप्लाई, तो अभी तो नहीं करेंगे अप्लाई, तो थोड़े दिनों में हम अप्लाई कर देंगे इसमें। तो ये वेबसाइट हमारी रहेगी, इसमें अगर और कोई टूल्स होंगे वो हम डाल देंगे। और जितने भी कोड्स हैं, जो भी कोड हमने देखे हैं वो मैं सारी चीज़ें वीआईपी ग्रुप में दूंगा। तो अगर आप हमसे होस्टिंग लेंगे, जैसा कि मैंने बोला, उस वीआईपी ग्रुप में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, या फिर हम अपने जो प्रीमियम प्लगइन्स और थीम्स हैं उधर पर आपको दे देंगे। तो आपको और कोई टूल में मदद चाहिए होगी, प्लीज़ कमेंट करें, प्लीज़ हमें बताएं।
अब आप इससे कैसे रेवेन्यू सोर्सेस करेंगे, एक तो हमने आपको बता दिया गूगल एडसेंस, दूसरी चीज़ हो गई है पोर्टफोलियो। आपको इसे पोर्टफोलियो में बनाना रहेगा, कन्वर्ट करना रहेगा। आप इसे अपने काम में दिखाइए कि ये मैंने ऐसी वेबसाइट बनाता हूँ, इस टाइप के टूल्स में बनाता हूँ, ताकि आपका डेवलपमेंट का एक्सपीरियंस दिखेगा। और इस टाइप के आप ना बहुत सारे टूल्स बना सकते हो। और एग्जैक्ट मैच डोमेन लिया है मैंने आइसा हाइफन कैलकुलेटर यूके के लिए, ऐसे ही मैं और डोमेन्स लूंगा या फिर आइसा कैलकुलेटर रिलेटेड सेविंग्स का कैलकुलेटर बना दूंगा, एक बैंकिंग रिलेटेड कैलकुलेटर्स बनाऊंगा, ठीक है ना, इसी में। और आप लोग इस टाइप से एज कैलकुलेटर भी बना सकते हैं। एज कैलकुलेटर अच्छा आप बना के देखिए कैसे बना पाएंगे, नहीं तो उसके लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो हम बना देंगे। दूसरी चीज़ है एपीआई रिलेटेड कैसे वीडियो बनाते हैं। ChatGPT की एक एपीआई भी है जो सारी चीज़ें जनरेट कर देती हैं। अगर आपको उस टाइप की भी चीज़ें चाहिए तो अगेन कमेंट करें कि इस टाइप का और वीडियो बनाएं। और इसके बाद आपको इसमें और इसके बाद आपको इसमें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस जैसे ही हो जाएगा तो आप बड़े-बड़े टूल्स भी बना सकते हो, बट अभी के लिए मैं नहीं रिकमेंड करूंगा। अभी आपके लिए स्किल डेवलप करना ज़्यादा ज़रूरी है, हाउ टू यूज़। और प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग मस्ट है, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सीखना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है ना। ये मेरी एडवाइस रहेगी। And I hope this video is very informative, very useful to you all, and I hope इससे आपने एक नई स्किल भी सीख पाओगे, एक नई जगह आप जा पाओगे, आगे बढ़ने की कोशिश करोगे, चीज़ों में तरक्की करोगे। इसमें ब्लॉग्स भी लिख सकते हो आप आइसा रिलेटेड, इसमें आप बहुत सी और चीज़ें भी कर सकते हो। तो आप आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करना यार, है ना। It gives me motivation and I will come back very soon in any next course. Thank you very much, bye.